तब हर्ष तथा शोक से अभिभूत होकर महात्मा विदुर उस पवित्र तीर्थ स्थान से चले गए। श्रील प्रभुपाद जी का तात्पर्य, श्रील प्रभुपाद जी की जय। महात्मा विदुर मुक्त योगी के रूप में अपने भ्राता धृतराष्ट्र के आश्चर्यमय प्रयाण को देखकर आश्चर्यचकित थे, क्योंकि वे अपने विगत जीवन में भौतिकवाद में अत्यंत लिप्त थे। निसंदेह महात्मा विदुर के ही कारण उनके भाई को जीवन की वांछित गति प्राप्त हुई। अतएव यह जानकर महात्मा विदुर परम प्रसन्न थे, लेकिन उन्हें दुख था कि वे अपने भाई को शुद्ध भक्त ना बना पाए। महात्मा विदुर ऐसा ना कर पाए, क्योंकि महाराज धृतराष्ट्र उन पांडवों से शत्रुभाव रखते थे जो सभी श्री भगवान के भक्त थे। वैष्णव के चरण कमलों पर किया गया अपराध श्री भगवान के चरण कमलों पर किए गए अपराध से भी अधिक घातक होता है। निश्चय ही महात्मा विदुर अपने भाई महाराज धृतराष्ट्र पर अत्यंत कृपालु थे, जिनका पिछला जीवन अत्यंत भौतिकवादी था, किंतु ऐसी कृपा का वर्तमान जीवन में फल अंततः परमेश्वर की इच्छा पर निर्भर होता है। अतएव महाराज धृतराष्ट्र को केवल मुक्ति लाभ हुआ। ऐसे अनेक मुक्त जीवनों के पश्चात ही भक्ति की अवस्था प्राप्त हो पाती है। महात्मा विदुर अपने भाई तथा भाभी के देहांत से अत्यंत शोकातुर थे और ऐसे शोक को दूर करने का एकमात्र उपाय था कि वे तीर्थ यात्रा के लिए निकल पड़ें। अतएव महाराज युधिष्ठिर के पास अपने जीवित चाचा महात्मा विदुर को वापस बुलाने का अवसर ना था। तो यहाँ पे श्लोक संख्या उनसठ का तात्पर्य समाप्त तो होता है। साथ ही साथ हम श्लोक संख्या साठ, जो इस तेरहवें अध्याय का अंतिम श्लोक है, उसे भी हम साथ लेंगे। तो यह जो श्लोक है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसमें हमको बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं भक्ति के बारे में, क्योंकि ये अंतिम श्लोक है, इसलिए हमको इसको ध्यान से सुनना है। इत्युक्ता इत्युक्त्वाथारुहत स्वर्गं नारदः सह तुम्बुरुः युधिष्ठिरो वचस्तस्य हृदि कृत्वाज हाचुचः। इसका वर्ड टू वर्ड मीनिंग इस प्रकार है। इति यानी इस प्रकार, उक्त्वा यानी संबोधित करके, अथ यानी तत्पश्चात, आरुहत यानी आरोहण किया, स्वर्गम यानी अंतरिक्ष में, नारदः यानी महर्षि नारद, सह यानी साथ, तुम्बरु यानी तंबूरा, युधिष्ठिरः यानी महाराज युधिष्ठिर ने, वचः यानी उपदेश, तस्य यानी उनका, हृदय कृत्वा यानी हृदय में रखकर, अजहात यानी त्याग दिया, सुचह यानी सारा शोक। श्रील प्रभुपाद जी के द्वारा व्याख्या इस प्रकार है। ऐसा कहकर महर्षि नारद ने अपनी वीणा सहित अंतरिक्ष में आरोहण किया। युधिष्ठिर ने उनके उपदेश को अपने हृदय में धारण किया, जिससे वे सभी शोकों से मुक्त हो गए। श्रील प्रभुपाद जी का तात्पर्य, श्रील प्रभुपाद जी की जय। श्री नारद मुनि शाश्वत अंतरिक्ष यात्री हैं, जिन्हें भगवत कृपा से आध्यात्मिक शरीर प्राप्त हुआ है। वे बिना किसी प्रतिरोध के भौतिक तथा आध्यात्मिक दोनों ही जगतों के बाह्य आकाश में विचरण कर सकते हैं और देखते ही देखते दूर सुदूर के किसी भी ग्रह में तत्क्षण पहुंच सकते हैं। दासी पुत्र के रूप में हम उनके विगत जीवन का वर्णन पूर्व में ही कर चुके हैं। शुद्ध भक्तों की संगति करने से ही उन्हें शाश्वत अंतरिक्ष यात्री का पद प्राप्त हुआ था, अतएव उन्हें विचरण करने की स्वतंत्रता थी। हमें श्री नारद मुनि के चरण चिन्हों पर चलने का प्रयास करना चाहिए और यांत्रिक साधनों से अन्य लोकों तक पहुंचने का व्यर्थ प्रयास नहीं करना चाहिए। महाराज युधिष्ठिर धर्मात्मा राजा थे, अतएव समय समय पर उन्हें श्री नारद मुनि के दर्शन होते रहते थे। अतएव जो श्री नारद मुनि का दर्शन करने के इच्छुक हों, उन्हें सर्वप्रथम धार्मिक बनना होगा और श्री नारद मुनि के चरण चिन्हों का अनुसरण करना होगा। इस प्रकार श्री भागवतम, श्रीमद् भागवतम के प्रथम स्कंद के अंतर्गत धृतराष्ट्र द्वारा गृहताग नामक तेरहवें अध्याय के भक्ति वेदांत तात्पर्य पूर्ण हुए। तो इस प्रकार से श्रील प्रभुपाद जी का साठवें नंबर श्लोक के लिए जो तात्पर्य है वो भी समाप्त होता है और साथ ही साथ यह अध्याय भी यहाँ पर समाप्त होता है। तो श्रील प्रभुपाद जी के तात्पर्य वचन हम समझ सकें, मैं कुछ बोल सकूं, उसके पहले मंगलाचरण हम करते हैं। उसके बाद जो भी मुझे समझ में आया है वो आप तक पहुंचाने का प्रयत्न करूंगा। हरे कृष्ण। ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरुः श्रीयुत्पदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च। श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च।
नमः ॐ विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमती भक्ति वेदांत स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपेश गोपिकान्त राधाकांत नमस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी श्री राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरे प्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna. तो आप सब आशीर्वाद दीजिए कि मैं श्रील प्रभुपाद जी के तात्पर्य के बारे में कुछ कह सकूं, जितना मुझे समझ में आया है। वैसे इसकी पात्रता नहीं रखता हूं, फिर भी यह सेवा मुझे मिली हुई है, जिस कारण से मुझे ये सेवा आज आप तक पहुंचानी होगी। सेवा के माध्यम से श्रील प्रभुपाद जी के वचन आप तक पहुंचाने होंगे। तो यहाँ पर उनसठ नंबर श्लोक में यह बताया गया है कि हर्ष तथा शोक से अभिभूत होकर महात्मा विदुर उस पवित्र तीर्थ स्थान से चले जाएंगे। हर्ष तथा शोक। तो इसके पहले हमने देखा ये नारद मुनि भविष्य बता रहे हैं, किसको? युधिष्ठिर महाराज को भविष्य बता रहे हैं कि अगले पांच दिनों में जो धृतराष्ट्र हैं और गांधारी जी हैं वो शरीर का त्याग कर देंगे। जैसे हम सुनते हैं ना कि कोई पास्ट बताता है, अपना बीता हुआ कल बताता है, लेकिन यहाँ पर नारद मुनि क्या बता रहे हैं, युधिष्ठिर जी को आने वाला समय बता रहे हैं कि अगले पांच दिनों में जो हैं ये जो धृतराष्ट्र हैं और गांधारी हैं वो क्या कर देंगे, देह त्याग कर देंगे, योगाग्नि में भस्म होकर। इसके पहले के जितने भी श्लोक थे उसमें उन्होंने अष्टांग योग के बारे में बताया था कि किस तरह से वो गंगा जी के किनारे जाते हैं, सप्त धाराएं होती हैं वहां पे, सप्त ऋषियों के द्वारा जो गंगा जी हैं वो सात धाराओं में बट जाती हैं। तो शायद वो जो स्थान है सात धाराओं में बदलने वाला वो हरिद्वार में है। अभी जब हम लोग गए थे सप्त ऋषि घाट कहलाता है, वहां पर जो गंगा जी है वो सात धाराओं में बदल गई हैं, है ना, जिससे कि जो तपस्यारत थे सात ऋषि उनको डिस्टर्ब ना हो तो उनके आजू बाजू से गंगा जी सात धाराओं में बट के निकल गई थी। तो इस प्रकार से यहाँ पर उन्होंने बताया गया है। तो महात्मा विदुर हर्ष और शोक, तो आगे बताया जाएगा कि ये हर्ष और शोक का कारण क्या है, है ना।
तो आगे दिया है तात्पर्य में कि महात्मा विदुर मुक्त योगी के रूप में अपने भ्राता धृतराष्ट्र के आश्चर्यमय प्रयाण को देखकर चकित थे, क्योंकि अपने विगत जीवन में भौतिकवाद में अत्यंत लिप्त थे। आश्चर्यचकित क्यों थे? क्योंकि एक कोई भौतिक में भौतिकवाद यानी कि वो इतने आसक्त थे अपने पुत्रों में, इतने ज़्यादा चालबाजियों में लिप्त थे अपने पुत्रों के साथ कि इतनी जल्दी उनका प्रयाण होना, मतलब ये देखा जाता है कि बहुत बड़े वो योगी भी थे, लेकिन योगी होना तब तक सार्थक नहीं होता जब तक आप श्री कृष्ण के शुद्ध भक्त ना हो। श्री कृष्ण के शुद्ध भक्त होने से भी ज़्यादा क्या ज़रूरी है कि आप श्री कृष्ण के भक्तों के दास ना हो, उनकी इज्जत ना करें, उनका दासत्व स्वीकार ना करें, तब तक आप कितने भी बड़े योगी हों, ध्यानी हों, ज्ञानी हों, लेकिन कितने भी शास्त्र के ज्ञाता हों, लेकिन वो किसी काम का नहीं है जब तक आप धर्म में परायण ना हो। धर्म में परायण होने का मतलब ही है कृष्ण के दास होना, कृष्ण के भक्तों का या कृष्ण के दासों का दास होना, जो कि धृतराष्ट्र जो है नहीं थे। निसंदेह महात्मा विदुर के ही कारण उनके भाई को जीवन की वांछित गति प्राप्त हुई। अतएव यह जानकर महात्मा विदुर परम प्रसन्न थे। यहाँ पर क्यों परम प्रसन्न थे यह बताया गया है। देखिए, वैसे तो उनकी गति संभव नहीं थी, किनकी? धृतराष्ट्र और गांधारी की। क्यों? क्योंकि वो युद्ध होने के बाद, पुत्र खोने के बाद बहुत ज़्यादा विषाद में थे। विषाद में होने के बाद भी वो आराम से राजसिक गुण के कारण क्या थे कि महल में पड़े हुए थे, महल में पड़े हुए थे और जो पांडव हैं उनकी रोटियां वो खा रहे थे। तब महाराज विदुर ने, अभी पिछले के श्लोकों में आपने देखा होगा कितनी उलाहना उन्हें दी है ना, कुछ ऐसे अपशब्द भी बोले जो नहीं बोलना चाहिए था, लेकिन गुरु क्या करते हैं, ऐसे ही कठोर वचन के द्वारा शिष्य का या अपने जो हितैषी हित जिनका चाहते हैं उनका हृदय की गांठ को खोलते हैं, उनमें तत्व ज्ञान, आत्मज्ञान और सारी चीज़ों को जगाते हैं, उनका असली स्वरूप दिखाते हैं और उस असली स्वरूप को देखने के बाद ही वो क्या करते हैं कि अपनी आत्म उन्नति के पथ पे बढ़ जाते हैं। कौन? जो गुरु को, गुरु जो है उनका गुरुत्व स्वीकार कर देते हैं, अपना खुद का शिष्यत्व स्वीकार कर लेते हैं, वो आत्म उन्नति की ओर अग्रसर हो जाते हैं। तो यही क्या किया धृतराष्ट्र जी ने किया है ना। तो यह जानकर वे परम प्रसन्न हुए। कौन? महात्मा विदुर। अब उन्हें दुख क्यों था? दुख इसलिए था कि वे अपने भाई को शुद्ध भक्त ना बना पाए। महात्मा विदुर ऐसा ना कर पाए, क्योंकि महाराज धृतराष्ट्र उन पांडवों से शत्रु भाव रखते थे जो सभी श्री कृष्ण के भक्त थे।
तो यहाँ पर योगाग्नि में वो भस्म तो हो गए, ज्यादा से ज्यादा उनकी उन्नति कहाँ तक हुई होगी? ब्रह्म ज्योति तक हुई होगी, या पंच मोक्ष है ना, पांच प्रकार के मोक्ष होते हैं, वैकुंठ तक उनकी गति हुई होगी। लेकिन ये गति, ये मोक्ष जो होता है वो परम नहीं होता है। इसलिए वो दुखी थे कि मैं इनकी सदगति तो कर पाया, इसको सदगति बोलते हैं, परम गति नहीं बोलते हैं। परम गति सिर्फ वही होती है जब आप श्री कृष्ण की भक्ति करके उस मोक्ष को, उस मुक्ति को जो परम मोक्ष होता है गोलोक धाम में, परम धाम में श्री कृष्ण के दास के रूप में, सखा के रूप में उनका संग प्राप्त करें, उनके प्रेमी के रूप में उनका संग प्राप्त करें, वो असली परम गति होती है। ना कि ये पंच प्रकार के मोक्ष, ना कि वैकुंठ प्राप्त करना, परम धाम प्राप्त, परम धाम का मतलब है कि वैकुंठ को प्राप्त करना, ये परम गति नहीं होती है। श्री कृष्ण को यहीं पर पृथ्वी पर रहते हुए, इस भू वृंदावन के दर्शन करते हुए, साक्षात विग्रह जो कि साक्षात भगवान ही हैं, उनके दर्शन करते हुए, नाम रूप में उनका नाम लेते हुए, ग्रंथ रूप में उनका भागवत का पठन करते हुए जो मनुष्य श्री कृष्ण के दासों का दास का मतलब दासत्व जो है वो स्वीकार करता है, वही परम गति का अधिकारी होता है। तो इसलिए वो दुखी थे कि ये सब मैं नहीं कर पाया, समय कम था, सिर्फ उनका आत्मज्ञान जगाकर उनको योग अग्नि के द्वारा उन्होंने पंचमोक्ष को प्राप्त किया। वैष्णव के चरण कमलों पर किया गया अपराध श्री भगवान के चरण कमलों पर किए गए अपराध से घातक होता है। कुछ लोग बोले हम तो भगवान को मानते हैं और हम उनके मानने वाले जो ये संतगण हैं उनको नहीं मानते हैं। ये भी अपराध होता है कि आप भगवान को इतने बड़े नहीं हो गए कोई डायरेक्ट मान सकते हो, पूज सकते हो या जान सकते हो। हमको गुरु की शरण, गुरु वैष्णवों की शरण लेनी होगी। गुरु प्राप्त करने से भी पहले हमको संत वैष्णवों की शरण लेनी होगी, तब गुरु प्राप्त होंगे, गुरु से नाम प्राप्त होगा और वो नाम हमको, गुरु कृपा हमको भगवान तक ले जाएगी। ये प्रोसेस है, ये एक चैन है। इस गुरु शिष्य परंपरा के बिना हम आगे नहीं बढ़ सकते। यहीं पर इसका महत्व बताया गया है। जिनका निश्चय ही महात्मा विदुर अपने भाई महाराज धृतराष्ट्र पर अत्यंत कृपालु थे, जिनका पिछला जीवन अत्यंत भौतिकवादी था, किंतु ऐसी कृपा का वर्तमान जीवन में फल अंततः परमेश्वर की इच्छा पर निर्भर होता है। तो परमेश्वर की इच्छा होती, भले कोई कितना भी भौतिकवादी हो, कितना भी पापी हो, राक्षसी प्रवृत्ति का हो, चांडाल हो, हमने पुराणों के माध्यम से सुना है उनका भी उद्धार हुआ है। कैसे हुआ है? क्योंकि भगवत इच्छा हुई है। जब भगवत इच्छा होती है तो भगवान संत जनों को उस चांडाल रूपी, उस पाप रूपी जीव के पास भेजते हैं, है ना। तो हम भी ऐसे ही थे, हम में भी अभी कुछ अंश ऐसा है, तो हमारे पास कौन आए? संत जन आए, है ना। हमारा कोई प्रारब्ध नहीं था, हमारा कोई पुण्य कर्म इतना नहीं था, हम पाप में लिप्त थे, है ना। लेकिन क्यों हम आज ये भागवत श्रवण कर पा रहे हैं, विग्रहों के दर्शन कर पा रहे हैं, महान महान शुद्ध संत जनों के साथ कीर्तन कर पा रहे हैं। हम उस लायक नहीं थे, लेकिन संत जनों की कृपा हुई, गुरु वैष्णवों की कृपा हुई, और आज हम ये सारे आध्यात्मिक कृष्ण भावना भावित जो कृत्य हैं वो कर पा रहे हैं। श्रील प्रभुपाद जी सबसे बड़े गुरु हैं, उनकी कृपा के कारण हम कर पा रहे हैं। अतएव महाराज धृतराष्ट्र को केवल मुक्ति लाभ हुआ, तो केवल मुक्ति लाभ, कुछ लोग जो योगी होते हैं मुक्ति लाभ को बहुत बड़ा समझते, वही परम है। नहीं, ऐसा नहीं है। मुक्ति लाभ पंच प्रकार की जो मुक्ति है, पंच मोक्ष है, वो परम नहीं है। इसलिए यहाँ पर श्रील प्रभुपाद जी ने केवल मुक्ति लाभ हुआ, मतलब उसको बहुत छोटा कर दिया, है ना। मुक्ति भी बहुत छोटी है एक श्री कृष्ण के भक्त के लिए, शुद्ध भक्त के लिए। ऐसे अनेक मुक्त जीवनों के पश्चात ही भक्ति की अवस्था प्राप्त हो पाती है। महात्मा विदुर अपने भाई तथा भाभी के देहांत से अत्यंत शोकातुर थे और ऐसे शोक को दूर करने का एकमात्र उपाय था वे तीर्थ यात्रा के लिए निकल पड़े। अतएव महाराज युधिष्ठिर के पास अनेक जी अपने जीवित चाचा महात्मा विदुर को वापस बुलाने का अवसर ना था। तो यहाँ पर यही बताया गया है कि वो क्यों प्रसन्न थे और क्यों दुखी थे। प्रसन्न इसलिए था, प्रसन्न इसलिए थे वो कि इतने ज़्यादा भौतिकवादी होने के बाद भी उन्हें मुक्ति लाभ हुआ, कम से कम मुक्ति लाभ हुआ, लेकिन वो श्री कृष्ण की परम भक्ति नहीं दिलाए, इसलिए वो दुखी थे। तो हमारे गुरु भी जब देखते हैं कि, या हमारे जो गुरुजन हैं वो देखते हैं किसी भी जीव को कि वो कृष्ण भक्ति नहीं दिला पा रहे हैं, इतने प्रयास करने के बाद भी, है ना, तो वो दुखी होते हैं। इतना प्रयास कर रहे हैं, उसके बाद भी हम ना तो नाम जप कर रहे हैं, ना मंदिर दर्शन करने आ रहे हैं, यहाँ तक कि घर बैठकर यह ऑनलाइन क्लास भी ज्वाइन करने में इतना आलस खा रहे हैं, तो हमारे गुरुजनों को क्या होता है, दुख होता है, जैसे कि महात्मा विदुर को हुआ था। आगे साठ नंबर श्लोक के बारे में हम चर्चा करेंगे, क्योंकि साठ, साठ नंबर श्लोक है और सिर्फ सात मिनट ही बचे हैं, तो इन सात मिनट में हम जो भी समझ सकते हैं इसको समझने का प्रयत्न करेंगे। तो ऐसा कहकर महर्षि नारद ने अपनी वीणा सहित अंतरिक्ष में आरोहण किया। युधिष्ठिर ने उनके उपदेश को अपने हृदय में धारण किया। तो यहाँ पर ये जो चर्चा चल रही थी इन पहले के श्लोकों में और अभी के श्लोक में, महर्षि नारद किसको बता रहे हैं? महाराज युधिष्ठिर को बता रहे हैं। क्यों बता रहे हैं? क्योंकि जो धृतराष्ट्र हैं उनको महल में महल में ना देखकर यो जो युधिष्ठिर महाराज हैं वो बहुत दुखी हो गए कि मेरे ताऊ कहाँ गए, मेरी ताई कहाँ गए, क्या हुआ उनके साथ। तो क्योंकि नारद मुनि त्रिकालदर्शी थे, मुक्त जीव थे, अंतरिक्ष में कहीं भी भ्रमण कर सकते थे, तो उनको अपने भगवान के भक्तों का जो दुख है वो देखा नहीं जाता है, तो वो तुरंत प्रकट होते हैं। किस तरह से प्रकट होते हैं? क्योंकि उनका शरीर ऐसा नहीं है कि हर कोई उन्हें देख सके, सुन सके, है ना। तो इस श्लोक में यही दिया है कि नारद मुनि को देखने और सुनने के लिए नारद मुनि के जैसे जो भाव हैं वो लाना होगा, भगवान का शुद्ध भक्त बनना होगा। तो ये कई बार ऐसा भी बताया गया है कि श्रील प्रभुपाद जी को नारद मुनि के दर्शन होते थे। जब भी श्रील प्रभुपाद जी की कक्षा होती थी नारद मुनि आते थे, क्योंकि वो तो सर्वत्र हैं, नारद मुनि मुक्त जीव हैं, वो क्षण भर में किसी भी ब्रह्मांड के किसी भी लोक में कहीं भी भ्रमण कर सकते हैं, यहाँ तक कि परम धाम, गोलोक धाम, वैकुंठ धाम, भौतिक आकाश, भौतिक आकाश के जो चौदह भुवन होते हैं वहाँ किसी भी क्षेत्र में वो क्षण भर में पहुँच सकते हैं। तो उनको विषाद देखा नहीं गया महाराज युधिष्ठिर का। तब वो अपने अपनी शक्ति से, अपनी क्षमता से वो महाराज युधिष्ठिर के सामने प्रकट हुए और उन्होंने पूरा वर्णन किया कि किस तरह से महाराज जो धृतराष्ट्र हैं उनका प्रयाण होगा, किस तरह से उनकी मुक्ति होगी। इतना सुनने के बाद जो महाराज युधिष्ठिर हैं उनका शोक जाता गया और उन्हें प्रसन्नता हुई कि ताऊ और ताई इस तरह से प्रयाण कर रहे हैं, मोक्ष को प्राप्त कर रहे हैं, कम से कम मोक्ष को प्राप्त कर रहे हैं। यही सुनकर उनको बहुत ज़्यादा प्रसन्नता प्राप्त हुई। तो दासी पुत्र के रूप में हम उनके विगत जीवन का वर्णन पूर्व में ही कर चुके हैं। शुद्ध भक्तों की संगति करने से ही उन्हें शाश्वत अंतरिक्ष यात्री का पद प्राप्त हुआ था, अतएव उन्हें विचरण करने की स्वतंत्रता थी। हमें श्री नारद मुनि के चरण चिन्हों पर चलने का प्रयास करना चाहिए और यांत्रिक साधनों से अन्य लोगों तक पहुंचने का व्यर्थ प्रयास नहीं करना चाहिए। तो आज हम देखते हैं कि बहुत से वैज्ञानिक, है ना, जैसे कि टेस्ला के जो मालिक हैं, स्पेस एक्स के जो मालिक हैं, वो इतने सारे अंतरिक्ष यान बना रहे हैं कि हम मंगल पर विजय प्राप्त कर लेंगे, हम इस ग्रह पर चले जाएंगे, हम उस ग्रह पर चले जाएंगे। श्रील प्रभुपाद जी स्वयं ये बताते हैं कि ये संभव नहीं है इस शरीर के द्वारा, है ना, इस भौतिक शरीर के द्वारा तो हम इसी पृथ्वी में कई जगह रह नहीं सकते हैं। आप बद्रीनाथ में या केदारनाथ में जो अगला छः महीने होगा, नवंबर से लेके मार्च तक, वहाँ रहकर दिखा दीजिए। अगर आप वहाँ रह लिए तो आप अन्य ग्रहों में भी रह सकते हैं, पॉसिबल ही नहीं है इस शरीर के साथ। इसके लिए सूक्ष्म शरीर चाहिए होता है, दिव्य शरीर चाहिए होता है, जो कि जैसे नारद मुनि जी का था, है ना, उनके साथ एक तुम्बरु महाराज थे, उनका था। ऐसे और बहुत से लोग हुए हैं, बहुत से ऋषि हुए हैं जिनका शरीर सूक्ष्म शरीर था, दिव्य शरीर था, वो कहीं भी प्रकट हो सकते थे, किसी भी लोक में, किसी भी भुवन में जा सकते थे, है ना। तो यांत्रिक साधनों से किसी भी लोक तक पहुंचा नहीं जा सकता है। यहाँ तक कि जो चंद्रलोक में पहुंचने की बात करते हैं अमेरिका वाले, तो श्रील प्रभुपाद उसका भी खंडन करते थे कि वो बात सही नहीं है। और आज ये बात कुछ वैज्ञानिक भी बताते हैं, खुद नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने इसकी व्याख्या की है, आगे बताया है कि वो एक स्टूडियो में क्या किया गया था, फिल्माया गया था पृथ्वी पर ही। तो महाराज युधिष्ठिर धर्मात्मा राजा थे, अतएव समय समय पर उन्हें श्री नारद मुनि के दर्शन होते रहते थे। अतएव जो श्री नारद मुनि का दर्शन प्राप्त करना चाहता है उन्हें सर्वप्रथम धार्मिक बनना होगा और श्री नारद मुनि के चरण चिन्हों का अनुसरण करना होगा। तो नारद मुनि के चरण चिन्हों का अनुसरण का मतलब क्या होता है कि श्री नारद मुनि क्या करते थे, पूरे समय नारायण नारायण का गान करते थे। ये हमको फिल्मों में बताया गया है, है ना। ये जो सीरियल में से वो नारायण नारायण करते थे। और लेकिन इसके आगे की जो बात है ये श्री मद भागवत पुराण में बताई गई है कि वो सारे दुनिया में, सारे सृष्टि में घूमकर श्री भगवान की भगवत कथाओं का प्रचार करते थे। नाम का प्रचार तो वो करते ही थे, साथ ही साथ वो बहुत सारे ऐसे लोगों की दिशा देते थे जो भटक गए हैं या जिनको दिशा प्राप्त नहीं हो रही है। वो एक तरह से बूस्ट कर, बूस्ट का काम, भक्ति को वो बूस्ट करते थे, है ना। किसी को अगर दिशा प्राप्त नहीं हो रही है तो वो क्या करते थे, प्रचार करके भगवत कथाओं के माध्यम से उनका दिशा निर्धारित करते थे। तो ऐसे बहुत सारे शिष्य हैं उनके जिनको उन्होंने क्या किया था, दिशा दी थी भक्ति मार्ग में, है ना। ऐसे ही प्रहलाद महाराज हैं, ध्रुव महाराज हैं, ऐसे ही बहुत सारे लोग हैं, युधिष्ठिर महाराज हैं। जब ये विषाद में थे तब इनको इन्होंने दिशा दी कि आप अच्छे से राज्य कीजिए, अपने ताऊ ताई के बारे में ज़्यादा मत सोचिए, दुखी मत होइए। तो इस तरह से उनका जो विषाद है वो जाता गया। तो इस प्रकार से यह जो तेरहवां अध्याय है ये समाप्त तो होता है, जिसमें हमको बहुत सारी जो दिशाएं हैं वो मिली हैं श्रील प्रभुपाद जी के तात्पर्यों द्वारा। और यहाँ पर तेरहवां अध्याय खत्म होता है। अध्याय चौदह का नाम है भगवान श्री कृष्ण का अंतर्ध्यान होना, जो कि कल से स्टार्ट होगा। तो इसी के साथ मैं यहाँ पर अपनी वाणी को विराम दूंगा। जो भी मुझसे गलती हुई हो, त्रुटि हुई हो, कमी रह गई हो, श्रील प्रभुपाद जी की वाणी को समझाने में मुझे क्षमा कीजिए।
आप सभी भक्तों के चरणों में दंडवत प्रणाम। श्रील प्रभुपाद की जय, श्रीमद् भागवतम की जय, समस्त भक्त वृंद की जय। बोल प्रेमानंदे हरि हरि बोल।
हरे कृष्णा दंडवत प्रणाम तुषार प्रभु।
हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत प्रणाम।
बहुत बहुत सुंदर बहुत सुंदर। समय का पूरा ध्यान रखा आपने, समय से शुरू समय से समाप्त। हरे कृष्णा।
आपका दिशा निर्देश था प्रभु जी।
हरे कृष्णा प्रभु प्रणाम।
हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत प्रणाम आप सभी के चरणों में।
बढ़िया thank you.
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्ण प्रभु जी।
Hare Krishna dandvat pranam प्रभु बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया प्रभु जी।
हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत प्रणाम।
हरे कृष्णा प्रभु जी दंडवत प्रणाम। नाइस क्लास प्रभु जी।
हरे कृष्ण प्रभु जी दंडवत प्रणाम।
हरे कृष्णा दंडवत प्रणाम प्रभु जी। बहुत कन्विक्शन के साथ आप अपने बात को रख रहे थे, सबसे अच्छी बात यह है।
हरे कृष्ण।
प्रभु बहुत सुंदर, मतलब वो वो बताता है कि कितना उसको आप पालन करते हैं। जब हम जिस चीजों को पालन करते हैं तो उतनी कन्विक्शन के साथ आदमी उसको बोल पाता है। बहुत अच्छा प्रभु जी, बहुत सुंदर।
हरे कृष्ण प्रभु जी, सब आप लोग की कृपा है, सब श्रील प्रभुपाद जी की कृपा है।
हरे कृष्णा दंडवत प्रणाम तुषार प्रभु बहुत सुंदर कक्षा। हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण प्रभु जी, हरे कृष्ण दंडवत प्रणाम।
Hare Krishna Tushar Prabhu thank you so much.